सो हेलो गाईज वेलकम बैक टो माई चैनल अर्थिशास्त्र की नगरी सो गाईज जैसे कि आपने थमनिल के अंदर देखी लिया है आज हम जो बात करने जा रहे हैं इस वीडियो के अंदर वो बात करने जा रहे हैं कि भाई जो आपका कल प्रीबोर्ट का जो एक्जाम हुआ ह स्टूडेंट का उस प्रीबोर्ट एक्जामिनेशन के सॉलूशन के रिगार्डिंग हम बात करने जा रहे हैं आंसर की के रिगार्डिंग बात करने जा रहे हैं कि किस कोशन का क्या आंसर है क्योंकि इसमें बहुत सारे बच्चों को बहुत सारे कोशन के अंदर डाउट है तो marking scheme के अंदर जो है, उस तक के अंदर जो है, answer जो है, कुछ-कुछ question के गलत दे रखे हैं, बच्चों को doubt है के नहीं, इसका यह answer नहीं, इसका यह answer होना चाहिए था, तो आज हम जो है, इस paper के solution के regarding हम बात करने वाले हैं, यह जो paper आया था guys, बहुत ही जादा जबरदस्त paper आया था, इसके अंदर आपने अगर questions को देखे होंगे, पूरा का पूरा जो paper है guys, वो भड़ा पड़ा है, assertion और reasoning वाले question से, ठीक है, इतने question इसके अंदर mcq नहीं है, जितने question जो है, इसके अंदर assertion और reasoning वाले हैं, और statement वाले question है, तो आप इस इशारे से समझ जाईए, कि भईया जो आपका term 1 का, जो board का, जो exam का, जो paper आने वाला है, वो किस तरीके का आने वाला है, ठीक है, तो उसमें भी format बिल्कुल ऐसा ही रहेगा, mcq कम और assertion, reasoning और statement, ये वाले question जो है, exam में आने के chance बहुत ही जादा है, क्योंकि इसमें सबसे जादा दिक्कत ही होती है, कि इसमें बच्चों को confusion बहुत होती है, कि भाई यार ये assertion क्या है, reason क्या है, कौन सा true है, कौन सा false है, क्या reason इसकी सही व्याख्या कर रहा है, नहीं कर रहा, ये बहुत ही जादा conceptual होते हैं, दिमाग लगाना पड़ता है आपको इसके इंदर, और बिल्कुल एक अलग theme है य पहले तो normal true, true false आ जाते थे, तो MC क्यों आ जाते थे, लेकिन अब ये जो question की theme बनाई गई है, ये assertion और reasoning वाली, ये बिल्कुल new theme है, new design पे paper है, ये जो paper है, morning shift का paper है, girls का paper है, दोनो shift के regarding की बात करेंगे, morning वाले भी, और evening वाले भी, दोनो shift की हम regarding बात करेंगे, ठीक है, आ इसके अंदर जैसे आप जानते है, 60 question है, 50 करने है, तीन section के अंदर है, A, B, C, A में इतने है, B में इतने है, C में इतने है, और इतने-तने question को करना है, हम तो सारे 60 question के regarding बात करेंगे, और guys आप इन question को बहुत ही अच्छे से करके जाएगा, I am damn sure कि इसमें से आप ये जो 60 question है ये भी में आपको बताने वालों कि अगर आप उसको करके जाते, तो आप इस question को या इस paper को बहुत ही अच्छे से attend कर सकते थे, तो बिना बकवास के मुद्दे को शुरू करते हैं, बकवास बहुत हो गई, अब आते हैं पहले question पे, question number पहले पे कहता है, कि आने वाले वित के लिए सरकार की अनुमानित आए और अनुमानित वै को क्या कहा जाता है, तो guys यहां पे सरकारी बजट की definition लिखी हुई है, कि एक साल के अंदर अंदर सरकार की जो अनुमानित आए और जो सरकार का अनुमानित वै होता है, उसको simple सी बात है, सरकारी बजट कहते हैं, तो इ उसके बा। कहता है कि एक अर्थव submerged का वेपार शेश जो होता है वो वित वर्ष के लिए मतब एक साल के अंदर अंदर वित वर्ष एक साल को कहते है financial year जो एक improvement से शिरु होता है एक 30 मार्च को खतम होता है और कहारा है डैश को दर्ज करता है किस चीज को जो है व्यपार 6 रिकॉर्ड करता है तो मेरे भाई आपको पता होना चाहिए व्यपार 6 जो है ये केवल द्रिश्य मदो को रिकॉर्ड करता है केवल द्रिश्य मदो को ठीक है तो इसका जो आंसर है द्रिश्य मदो को वस्तूएं कहते हैं वस्तूओं का आयात और वस्तुःं का निर्यात जो है वो जबिदा के साथ सीधा संबन्द नहीं होता यह question इस तरीके से भी आ सकता है यहाँ पे लिखा हुआ है bank of India लिखा हुआ है state bank of India लिखा है central bank of India लिखा है यहाँ पे लिखा है अपना पापा का नाम reserve bank of India तो हम सभी जानते हैं कि reserve bank of India जो है उसका जनता के साथ कोई link नहीं होता है इसका जो link है वो government और commercial bank से होता है तो इसका जो answer है वो हो गया है यह उसके बाद हम बात करते हैं 4 की question number 4 कह रहा है पैचानिये कि इसमें से कौन सा भुकतान शेश के चालू खाते में शामिल नहीं होगा ठीक है चालू खाते में शामिल नहीं होगा मत्तब इसका कहने का मतलब यह है कि इसमें से कौन सा जो घटक है वो पूझी खाते में आएगा ठीक है चालू खाते के घटक आपको पताओने चाहीं है चालू खाते के घटक कौन-कौन से होते बटा दिरिश्य मदे आदिरिश्य मदे और एक पक्षी अस्तान तरण ये तीन होते हैं और पूंजी खाते के घटक कौन से होते हैं पूंजी खाते के होते हैं नीजी लिंदेन, सरकारी लिंदेन, FDI, FII ये होते हैं सरकारी के ठीक है तो भाई यहाँ यहाँ पे जो है यहाँ पे द प्रक्षियस्तान ट्रेंड यह जो तीनों के तीनों आपको दे रखे हैं A, B, C यह तो चालू खाते के दे रखे हैं ठीक है उसने बोला है इसमें से कौन सा चालू खाते में नहीं आएगा यह के आई ए मोटर्स द्वारा भारत में निवेश FDI जो है वो चालू खाते का घटक नहीं होता FDI जो है यह आपका क्या कहते हैं पूझी खाते का घटक होता है तो इसका जो आंसर है वो आएगा C ठीक है C जो है इसका आंसर हो जाएगा अच्छा किसी-किसी बच्चे को confusion होती है कि यह क्यों नहीं आएगा machine जो है आपको धिया किया जाता है एसिट और liability वाले को तो बेटा वस्तुएं चाहे कोई सी भी हो चाहे भोकता वस्तुओ चाहे पूझी गत वस्तुओ कोई भी वस्तुओ वो बेटा उसके अंदर आती है चालू खाते के अंदर वो ट्रीट की जाती है ता finished goods दिरिश्यमदों के अंदर वो count होत होती है ठीक है यह आपके जो आपकी कहते है financial asset हो गए जैसे shares हो गए bonds हो गए इन वाले assets हो की बात होती है वहाँ पर यह आपको ध्यान रखना है इस वज़े से एव नहीं आएगा इसका answer इसका जो answer है वो आएगा C उसके बाद हम बात करते है question number 5 पे अब देखिए question number 5 में क GST 2016 को July 2018 में लागू किया गया तो बिटा यहां पर आप अगर आप देखेंगे कि जो आपका जो GST है GST 2018 में लागू ही नहीं हुआ है GST के तो लागू होने की date जो है वो कुछ और है तो कथन जो statement 1 है वो गलत दे रखी आपको पहला जो statement है वो तो गलत है और दूसरे में लिखा हुआ है कि GST के तीन टाइप होते है CGST SGST और IGST यह बात बिल्कुल ठीक लिखी हुई है यह तो मैंने आपको MCQ question जो बतायते है उसमें भी मैंने आपको बताया था तो यहां पे जो statement 1 है वो तो गलत है statement 2 सही है इसका जो answer है वो आपका D answer है ठीक है कि कथन 2 जो है व कुमारी जो है ना कुमारी गुंजन अपने साथियों को बता रही है कि commercial bank असीमित मात्रा में साख मुद्राकर सर्जन नहीं कर सकते क्योंकि उनको अपनी जमाओं का कुछ बाग केंद्रे बैंक केंद्रे बैंक के पास जमा कराना पड़ता है तो question में यह पूछा गया है कि यहां पर बताईए कि यह जो है किस चीज की बात कर रहे हैं उस चीज को क्या कहते हैं जब commercial bank को को अपनी कुल जमा का एक निश्ची तनुपात RBI के पास जमा कराना पड़ता है उसको क्या कहते हैं तो उसका जो answer है वो है CRR नगदारक्षी तनुपास उस चीज को कहते हैं जो कि सभी commercial bank को को अपनी कुल जमा का एक निश्ची तनुपात RBI के पास जमा कराना होता है तो यहां पर जो गुंजन बात कर रही है वो बात कर रही है CRR की इसी के base पे decide होता है कि कितना loan create होगा और कितना नहीं होगा ठीक है जी उसके बाद हम बात करते हैं question number 7 की question number 7 में क question में लिखा हूआ है question में लिखा हूआ है कि एक सिख्षक कक्षा में अपने सिख्षार्थियों से व्याख्या करता है कि केंद्रिय बैंक की विदेशी विनमे दर के निर्धारण में कोई भूमी का नहीं होती है वो कौन सी विनमेदर है जहांपे केंद्रे बैंक की कोई भूमी का नहीं होती क्यूंकि इसका निर्धारन विदेशी विनमे की मांग और पूर्ती के द्वारा किया जाता है तो तीन तरीके की विनमेदर होती है बिटा एक होती है fix, एक होती है flexible और एक होती है manage floating ठीक है, इस्थिर विनमेदर लचीली विनमेदर और प्रबंदित तरन शीलता इस्थिर में कौन करता है, सरकार लचीली में कौन करती है, mahof अर्पूर्ती की शक्तिया और managed floating प्रबंदित तरन शीलता में दोनों का संयोग होता है ठीक है RBI बीच में इंटरफेर करता है तो यहाँ पे कह रहा है वो कौन सी विनमेदर है जिसमें मांग और पूर्ती की शक्तियां करती है RBI का कोई रोल नहीं होता तो इसका जो आंसर है बेटा वो है जो लचीली विनमेदर जो होती है लचीली विनमेदर जिसको नमेदर भी कहते है तो बेटा उसी काई नाम तरनशील भीनमेदर भी है उसको floating exchange rate भी कहते है ठीक है तो यह अब यहाँ पे उसने confuse करने के लिए क्या करा बच्चे इसको सोचने लग गए कि यह प्रवंदित तरनशीलता है क्योंकि इसमें भी तरनशील आता है उसमें भी तरनशील आता है दोनों में तरनशील आता है लेकिन पेटा जो लचीली वाली है उसके तीन नाम है ठीक है लचीली उसके कही सारे नाम है तरनशील भी उसी कही नाम है लोचशील भी उसी कही नाम है नमे भी उसी का ही नाम है लोचशीलता भी उसी का ही नाम है ये सब उसी के ही नाम है तो English में आपको ध्यान रखना है Flexible और Floating Exchange Rate कहते हैं उसको जिसमें RBI का कोई रोल नहीं होता और मांग और पूर्ति की शक्तियों द्वारा जो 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 है कोशन नमबर आठ के अंदर के भाई इन कत्नों को ध्यान से पढ़िये और इसमें से सही विकल्प को चुनिये पहले में कहता है के राजस व्य सरकार के प्रतिबद व्य होते हैं और दूसरे में लिखा हुआ है के ये व्य सरकार के लिए किसी संपत्ति का निर्मान नहीं करते हैं पहली बात तो आपको ये पता होना चाहिए पहली बात तो आपको ये पता होना चाहिए के राजस हो व्य होते क्या है ठीक है राजस हो व्य बेटा ऐसे व्य होते हैं जो की ना तो सरकार के लिए कोई परिसंपत्ती का निर्मान करते ना ही सरकार की liability को reduce करते acid और liability पे किसी भी तरीके का effect नहीं डालते ठीक है कथन 2 तो बिल्कुल ठीक लिखावा है कि कोई परिसंपत्ती का निर्मान नहीं करते ना liability को reduce करते तो statement 2 तो बिलकुल ठीक लिखी हुई है ठीक है जी और अगर हम बात करें statement 1 की इसके example के अंदर क्या आता है इसके example के अंदर आता है जैसे कि pension है ठीक है pension एक example है इसका जो कि हर मैने सरकार जैसे विर्द्ध वस्ता pension वगेरा है देनी देनी है ठीक है और ना सरकार को कोई acid बना कह सकते हो तो भाई ये बिलकुल ठीक है statement 1 भी बिलकुल ठीक लिखी हुई है और statement 2 भी बिलकुल ठीक लिखी हुई है राजस्व के अंदर जितने भी मोस्ति जो है जैसे subsidy वगेरा हो गई ठीक है और pension वगेरा हो गई तो ये committed expenditure होते हैं होने ही होने है और ये सरकार के acid और liability को create नहीं करते ना acid को create करते ना liability को reduce करते परी संपत्ति और दायत वोपे कोई भी प्रभाव नहीं डालते तो इसका जो answer है विटा वो दोनों खतन सकते हैं ये इसका जो है वो answer हो जाएगा उसके बाद हम बात करते हैं उसके बाद हम बात करते हैं question number 9 की question number 9 में कहता है कि भुक्तान शेश के पूझी खाते में मूल रोप से dash तथा dash वर्ग की मदें वर्ग की मदें शामिल की जाती है अब ये जो question आप से पूछा गया है ये जो आप से पूछा गया है बहुत ज़्यादा ध्यान से सुनेंगे पूझी गत के अंदर तो बहुत सारी चीज़े होती है ठीक है पूझी गत के अंदर जो है बहुत सारी चीज़े आती है यहाँ पे जो है सरकारी लेंदेन, नीजी लेंदेन, FDI, FII कई सारी चीज़े होती है ठीक है अब यहाँ पर देखो क्या लिखा हुआ है विदेशों से अनुदान डोनेशन तो बाई यह तो पूंजी खाते का घटा की नहीं है विदेशों को पूंजी गतवस्तो बेचना और विदेशों को पूंजी गतवस्तो बेचना या विदेशों से पूंजी गतवस्तो ख किया जाता है तो पूझी कहाते के अंदर जो आता है FDI औRFFI दोनों इसी के अंदर क Iya Fenakar इसने और रिंप और उधार यह दोनों जू है इसके अंदर आते हैं ठीक है पहला घक और तीसरा घक पहला और तीसरा घटक जो है इसके इंदर शामिल किया जाता है तो B option जो है वो बिलकुल सही है और 9 का जो आंसर है वो B हो जाएगा बिटा उसके बाद है दसवे question में यह आप से कहता है कि सर्वोच वित्ते संस्ता Apex Financial Institution जो मुद्रा की पूर्ती और ब्याच की दर को नियंतरित क्रता है नबाड नहीं करता नबाड भी एक सर्वोच वित्ते संस्था है लेकिन वो Agriculture Sector के अंदर है बाकि Bank of बड़ोध और Bank of India इन दोनों का तो कोई Role इन नहीं है तो भाई या तो यह हो सकता था या यह हो सकता था अगर agriculture sector के अंदर पूछता तो ना बाडम दिखते बट अभी उसने पूछा मुद्रा की पूर्ती वगएरा RBI करता है सब कुछ और ब्याच किदर वगएरा तो भाई यह इसका अंसर हो जाएगा RBI उसके बाद हम बात करते हैं कोश्चन नंबर 11 की कोश्चन नंबर 11 बहुत ही अच्छा कोश्चन है एक्जाम के point of view से ठीक है इंपोर्टन कोश्चन है कह रहा है दूसरी पंच वर्षे योजना को डैश के नाम से भी जाना जाता है आपको ज्यान लखना है जो मैननुबीस का जो मॉडल है मैननुबीस का जो मॉडल है वो बिटाम ने second five year plan के अंदर adopt किया था तो जो मैननुबीस का मॉडल है ना मैननुबीस योजना जो है या मैननुबीस का जो मॉडल है वो ही दूसरी पंच वर्षे योजना है दूसरी पंच वर्षे योजना को मैननुबीस योजन है भादते अर्थ्वेवस्ता विकास का विदेशी वैपार 3 वर्ड होगने मिड़ा एक होना है वॉल्यूम एक होता है बहुत अच्छे थे लेकिन उसके बाद फिर से हम सही आ गए अब हमारे कई सारे देशों के साथ अच्छे रिलेशन है अच्छे संबंद है एक्सपोर्ट और इंपोर्ट करते हैं तो दिशा का मतलब होता है किसके साथ कर रहे हैं वॉल्यूम का मतलब होता है कितना कर रहे हैं जैसे इसने दिशा पूछा है न, ऐसी volume भी पूछ सकता है, composition भी पूछ सकता है, यहाँ पर अभी direction पूछ लिया गया, तो ऐसी volume और composition भी पता होना चाहिए, आपको तीनों word का meaning क्या होता है, important question है exam के point of view से, जैसे भी direction आया है, तो composition और volume भी आपसे पूछा जा सकता है, उसके हम food item को छोड़ कर, cash crops के अंदर deal करते हैं, उसको commercialization of agriculture कहते हैं, बाकी question number 14 की अगर हम बात करें, तो कह रहा है कि निम्न कतनों को ध्यान पूर्वक पढ़िये, और निम्न दिये गए विकल्पों में से सही विकल्प को चुनिये, दो statement आपको जो है, दो statement आपको दे रखिये, कि निर्धनता रेखा से उपर के व्यक्तियों को गैर निर्धन का जाता है, poverty line का है, एक ऐसी line जो बंदे को poor और non poor में divide गरती है, जो उससे नीचे रहते हैं, जो उससे उपर हैं, वो non poor कहलाते हैं, तो ये तो बिल्कुल ठीक बात लिखी हुई है, लेकिन बेटा जो statement 2 लि संदर्ब में, सबसे important बात का है, मौदरिक संदर्ब में, क्या रहा है, 2400 कैलोरी और 200 कैलोरी है, ये बेटा ये जो 2400 कैलोरी और ये 200 कैलोरी है, ये मौदरिक संदर्ब में नहीं है, निर्धनता रेखा का निर्धारन दो तरीके से हो सकता है, एक कैलोरी के base पे हो सकता है, दोनों में आपको बतायते हैं, तो कैलोरी के बेस पे उसने या पे लिख दिया, मौदरिक संबंद में वो होता है, कि एक दिन में कितने पैसे चाहिए और महीने में कितने पैसे चाहिए, उसको कहते हैं मौदरिक संबंद, तो जो कथन दो है, वो गलत है, और कथन बन जो है, वो बिल्कुल ठीक है ठीक है तो इस लड़की ने देखे क्या लगाया है कि कतन दो सकते है और कतन ये गलत है इसका जो आंसर है वो आपका C option होगा ये इसका आंसर है कि पहली statement तो ठीक है दूसरी statement जो है वो गलत है ठीक है C इसका आंसर होगा उसके बाद कहता है question number 15 में कि नी इमने दियेगा इक विकल्पों में से सही विकल्प को चुनिए देखे सारे question इसके अंदर भरे बढ़े है statement वाले assertion reasoning पे वाले तो आप मैं आपको जो है मैंने MC क्यों तो आपको सारे करा दिये हैं अब हम जो है focus करेंगे अब हम जो है focus करेंगे assertion reasoning और statement वाले question में कि उनको कैसे attend करें आप कह रहा है कि इसको ध्यान से पड़ी और बताईए भारत विदेशी प्रत्यक्ष निवेश का आकर्शक गंतव्वे है यह आपसे पूछा गया है कि भारत जो है ना भारत जो है वो FBI के मामले में एक यह कह स सकते हो हब है मतलब दूसरे देशों की company आपके देशों के अंदर आना चारी है कि यह चीज ठीक है हां जी यह चीज बिल्कुल ठीक है क्योंकि यहां पे अच्छी कासी manpower है और भाई skilled worker है cheap labor है इसलिए दूसरे देशों की company यहां आपके अपने उद्योगों को स्थापित क लिखा हुआ है और फिर उसमें लिखा हुआ है कि CEBR की report के अनुसार GDP के अधार पर 2030 तक भारत विश्व की तीसरी सबसे बड़ी अर्थवेवस्ता होगी क्या यह CBER की एक report है कोई news है क्या उसके अनुसार GDP की अधार पर 2030 में भारत विश्व के तीसरी सबसे बड़ी संक्य ह होगी यह इन्होंने अभी एक current affair पर question है statement 2 जो है तो यह बिल्कुल ठीक बात कह रहे हैं कि एक report ती जिसके अंदर बताया गया था कि 2030 के अंदर आने वाले time में 2030 के अंदर भारत जो है world की तीसरी सबसे बड़ी अर्थ विश्व के रखा है यह भी बिल्कुल ठीक दे रखा है दोनों खतन जो है वो ठीक है ठीक है ए जो है एसका आंसर हो जाएगा ठीक है दोनों कथन जो है वो सत्य है एसका आंसर है पंदर वे का ए उसके बाद हम बात करते है question number 16 की कह रहा है खतनों को पढ़िए और बताईए assertion और reason बहुत ही जादा ध्यान से सुनेंगे पहले में लिखा हुआ है assertion के अंदर के अर्थ विवस्ता में मुद्रा की पूर्ती को प्रभावित करने के लिए खुले बजार की क्रियाओं का उपियोग किया जाता है मुद्रा की पूर्ती को प्रभावित करने के लिए मुद्रा की पूर्ती है मुद्रा की पूर्ती कुछ भी कह सकते हो खुले बजार की क्रियाओं क्या होती है जब RBI प्रती बूतियों को खरीता और बेजता है commercial बैंकों को ताकि उसके पास money creation कम हो सके मुद्रा की पूर्ती कम हो सके तो यह तो ब जब आर्थी बैंक के लिए केंद्रिय बैंक सरकारी प्रतिबूतियों को बेचता है काहरा है साख के प्रभाव को बढ़ाने के लिए अगर RBI चाता है कि लोन ज्यादा जाये अगर RBI चाता है अर्थ फेवस्ता के इंदर लोन वगरह जादा जाए commercial bank जो है commercial bank जो है वो loan जादा दें तो कहारा है वो सरकारी प्रतिबूतियों को बेचता है commercial bank को अगर बेटा RBI ने commercial bank को प्रतिबूतियों बेची तो commercial bank को पैसे देने पढ़ेंगे और उससे तो commercial bank के पास नगत कोश कम हो जाएगा ठीक है और अगर नगत कोश कम हो गया तो लोन कैसे जादा जाएगा अगर लोन जादा देना है तो RBI प्रतिबूतियों को बेचता नहीं है बल्कि खरीदता है तो जो reason यहाँ पे दिया गया है वो बेटा गलत दे रखा है reason गलत है असत्य है और जो assertion थीक है तो यहाँ पे आप देखेंगे के यहाँ पे तो इसने गलत लगा दिया यहाँ पे जसका आइगा C इसका अंसर है assertion थीक है और reason गलत है ठीक है यह इसका अंसर है उसके बाद कहता है के बाई column 1 और column 2 में दे गई युगों में से सही युगों को पैचानी है यहाँ पे दो कॉलम दे रखे हैं एक कॉलम वन है एक कॉलम टू है हमें सही पेर बताना है कौन सा है क्या राजस हुवे सड़क पर अगर हमने सड़क का निर्मान किया है क्या वो राजस हुवे कहलाएगा नहीं जी यह राजस हुए नहीं कहलाएगा क्योंकि परिसंपत्ती का निर्मान हो रहा है शुद आदरिश्य वस्तूओं के आयात निर्यात को क्या आदरिश्य कहते हैं नहीं बेटा ये तो दरिश्य कहलाती है चालू खाता जो है उसके अंदर शेश विश्व से उपहार दूसरे देशा कर आपको gift दे रहे हैं तो वो चालू खाते के अंदर आएंगे क्या है एक पक्षी अस्तांतरन का example है ये बेटा बिल्कुल ठीक लिखा हुआ है ये बिल्कुल ठीक लिखा हुआ है के चालू खाते के तीन घटक होते हैं पक्षी है तो ये जो example दे रखा है C में ये चालू खाते का गटक है तो C option जो है वो बिल्कुल ठीक है C का ठड़ जो है ये वाला जो pair है ये बिल्कुल ठीक दे रखा है आपको उसके बाद कहता है कि नीम्न में से क्या कौन सी संस्था कौन सी संस्था ऐसी है जो की भारत में किसानों को प्रत्यक्ष जिन उपलब्द नहीं कराता है डारेक्ट जो है डारेक्ट किसानों को डारेक्ट किसानों को जो है प्रत्यक्ष जिन जो है वो उपलब्द नहीं कराता तो direct जो है भाई वो होता है नाबाड जैसे की जैसे की जो है RBI का जनता के साथ direct link नहीं है बिलकुल इसी तरीके से नाबाड का जो है नाबाड का किसानों के साथ direct link नहीं है इसको direct loan जो है वो बिलिबन नहीं कराता जिते भी सारे bank होते है सहकारी bank, RRB, LBA जित्ते भी जो भी कराते हैं सबको control में करके रखता है ठीक है तो इसका जो answer हो जाएगा वो जाएगा आपका नाबाड उसके बाद है उसके बाद है आपका question number अगर उसके बाद है आपका question number 19 कोशन नंबर अगर 19 की बात करें तो कहारा है निमलिकित में से कौन व्यपार संतुलन में शामिल है इसमें से व्यपार संतुलन में क्या चीज आएगी व्यपार संतुलन में तो व्यपार में बेटा भी मिन आपको बताया व्यपार के अंदर व पाई उमायों में शामिन नहीं किया जाता अब यह कोशन देखो जो मैं आपको पोवाइटी के कोशन बता रहा था उसके इंदर मैंने कोशन इंकलूड कर रखा है निर्धंता को दूर करने के लिए सरकार त्री आयामी प्रहार को अपनाती है कौन-कौन से निर्धंता प्रहार के अंदर आता है उसके बाद हम बात करते हैं कोशन नंबर 21 के रिगार्डिंग और ऐसे उसके अंदर के बाता कोई बहुत अच्छा कोशन नहीं है पूर्य और मुर्ण के ना सुझने मुद्रा के जरूरत होगी तो ऐसी situation में उसको शुनने मुद्रा की जरुरत होगी क्योंकि जब ना कोई खरीदने वाला है ना बीचने वाला है उसको मुद्रा की जरुरत क्यों पड़ती है जब हमें अपनी नीड और वॉन्स को पूरा करना हो ठीक है जब वो पूरा करने के लिए वस्तों से माँ को भोग करना पड़ता है तो जब कोई हो गई नहीं तो फिर उसको क्या करना पड़ेगा कुछ करना ही नहीं पड़ेगा शुनने आपे आ जाएगा अंसर उसके बाद कह रहा है किस वर्ष को मा विवाजन का वर्ष का जाता है repeated question है हर साल exam में आना है 1921 को मा विवाजन का वर्ष कहते है उसके बाद कहता है question number 23 के अंदर कि भाई इनको ध्यान से पढ़िए और बताईए किस में से कौन सा सही है और कौन सा गलत है पहले में कहता है statement 1 के अंदर भूमी सुदार मुखे किर्शी सुदारों में से एक है क्या ये चीज ठीक है क्या ये चीज गलत है तो भाई बिलकुल ठीक है तीन तरीके के सुदार होते है टीक है एक होते है land reform, institutional और जन्रल तो भूमी सुधार किर्शी सुधारों में से एक है और भूमी सुधारों ने मध्यस्तों का अनुमूनन किया ये भी विल्कुल ठीक लिखाऊ है बेटा लैंड रिफॉर्म्स के अंदर का है लैंड से रिलेटर जो जो प्रॉब्लम्स थी ये जैसे किराए को जो है फिक्स कर दिया ठीक है चकबंदी कर दी मध्यस्तों को खतम कर दिया ठीक है और जमीन की सीमा फिक्स कर दी ये सारे किये गए थे तो statement 1 भी ठीक, statement 2 भी ठीक दोने इसका आनसर हो जाएगा उसके बाद कहता है कि सुतन्तरता की पूर्व संद्या पर भारत्य उद्योगिक शेत्र की विशेष्टा नहीं थी, वो कौन सी विशेष्टा नहीं थी, यह यहां पर इसमें से पूछा गया है, पहले में लिखा हुआ है पिछडी तकनीक, दूसरे में लिखा हुआ है सरकार के द्वारा उच निवेश, ठीक है, और तीसरे में लिखा हुआ है, सीमित सार्जनिक शेत्र और चौते में लिखा हुआ है, कपा सुध्योगों पर भारत्य का, इसका जो आंसर होगा बिटा, वो जाएगा यहां पर, सरकार के द्वारा उच निवेश, क्योंकि यहां पर पूछा गया है सोतंत्रता की पूर्व संद्या पर प्राप्ति के समय सरकार का जो रोल आया था वो तो आई पर उन्नीस से चपन के बाद सरकार ने अपना रोल प्ले किया था तब जाके उन्होंने इंवेस्मेंट वगारा की तो उन्नीस से चपन के बाद था ठीक है यहां पर पूछागा है इंडिपेंडेंस के टा ते हैं उसके बाद हम बात करते हैं तीस कोशन हम इसमें करेंगे वीडियो में तीस बाद में करेंगे उसके बाद हम बात करते हैं निमने कथनों को पढ़िए और बताईए कौन सा सही और कौन सा गलत है ठीक है यहां पर हम बात करते हैं दो दे रखें पहले में कह रहा है 25 में शेश विश्व से कार का आयात चालू खाते के नामे डैविट भाग में दर्ज किया जाता है बहुत ही जाता ध्यान से सुनेंगे कोश्चन नंबर 25 ठीक है पहली बात तो देखो मैंने आपको बता दिया ये मशीन वगेरा जित्ती भी होती है ये तो चालू खाते के डैविट साइड में आएंगी क्योंकि इससे आउट फ्लो होगा ये तो बिल्कुल ठीक लिखा हुआ है कथन जो है वो तो ठीक है और बोला है ये अर्थवेवस्ता की संपत्ती को शेश विश्व में बढाता है अर्थवेवस्ता की संपत्ती को शेश विश्व में बढाता है ये जो यहाँ पर रीजन जो लिखा गया है ये रीजन जो है ये गलत लिखा हुआ है इंगलिश में देखो क्या लिखा हुआ है इसका मतलब क्या हुआ हुआ विटा गाड़ी हमने खरीदी तो भाई हमारे अर्थवेवस्ता के इंदर असिट को इंक्रीज कर रहा है ना दूसरे देशों में तो कमी कर रहा है दूसरे देशों में तो हमें बेची है तो कह रहा है रेस्ट आफ देशों में असिट को इंक्रीज कर रहा है सारे देश के अंदर इंक्रीज कर रहा है तो जो यहां पर रीजन दिया गया है कारण जो दिया गया है वो गलत है ठीक है कथन ए सही है और रीजन जो है रीजन जो है वो बिल्कुल ठीक दे रखा है तो इसका जो अंसर है आपका वो है आपका C C option जो है वो बिल्कुल ठीक है क बैंकों के प्रात्मिक जमाव में वृद्धी की यह बहुत अच्छा कुश्चन है ठीक है तो इसका जो अंसर है वो है जंधन योजना मैंने पहले ही बताया था जंधन योजना पर कुश्चन कंपल से लिए मैंने MCQ में भी इंक्लूड कर रखा है इस योजना के तहत करोड़ों लोगों के जिरो वैलू पर अकाउंट ओपन किये गए जिससे कि जिरो वैलू पर अकाउंट ओपन हुए तो लोगों ने अपनी जो छोटी छोटी बचते हैं जो पैसा है वो अपने अकाउंटों के अंदर जमा कराया जिससे कमर्शल बैंकों के पास पैसा आया जो पैसा आया वो ही तो प्रात्मी जमा होती है जो बंदे पैसे जमा कराता है अपने अकाउंटों के अंदर तो जन्धन योजना जो है इसका अंसर हो जाएगा बहुत ही अच्छा कोश्चन है ये उसके बाद कहाता है कि नीमन कत्थनों को पढ़िए और बताइए किया है सारे कोश्चन आप देख लीजिए असर्शन रीजिनिंग असर्शन रीजिनिंग इसी के उपर है दूसरे पंच वर्षे योजना को भारती अर्थ्वेवस्ता के उद्योगी करण के लिए एक मील का पत्थर जो है वो माना जाता है दूसरी फाइव यर प्लान जो है उसके अंदर सार्जनिक शेत्रपल बल दिया गया तो अभी मैंने उपर ही बताया था आपको यह भी बिल्कुल ठीक लिगा होगा है जो दूसरी जो पंच वर्षे योजना उसको मैंने भी इसका मोडल कहते है जो कि अधारित है इंडस्टिलाइजेशन पर जो कि फोकस करती है कि गौर्म वो इसकी कथने की बिल्कुल सई व्याख्या कर रहा है यह जो है यह इसका अंसर है यह वाला ठीक है जी उसके बाद है 28 वे के बात करते हैं कि निमन में से असत्य कथन को चुनिये ठीक है तो यहाँ पर हम बात करते हैं बोला है इसमें से कौन सी स्टेटमेंट इसमें से कौ का मुख्य स्त्रोत ते ग्रामिण विकास की आरंबिक अवस्ता में गैर संस्तागत स्त्रोत कौन से होते हैं माजन, भूसामी वगएरा ये तो ये तो बिल्कुल ठीक लिखा हुआ है उसके बाद लिखा हुआ है किर्शी विपणन में केवल उत्पादन तथा पैकिंग किर्शी विपणन में केवल उत्पादन तथा पैकिंग शामिल होते हैं ये B में लिखा हुआ है C में लिखा हुआ है लगू साक समीतियों का ग्रामिण बच्चतों के संग्रेण में मैत्रपूर्ण भूमिका होती है और उप्रयुक्त में से कोई नहीं उसने बोला विटा असत्ते कथन को चुनिए गलत वाली स्टेटमेंट बतानी है तो गलत जो यहां पे स्टेटमेंट है वो है विटा B क्योंकि भाई किर्शी विपणन के अंदर केवल उत्पादन और पैकेजिंग का शामिन नहीं किया जाता किर्शी विपणन के अंदर उत्पादन, पैकेजिंग, ग्रेडिंग और बेचना उत्पादन से लेके बेचने तक जितनी भी क्रियाएं की जाती है वो सब किर्शी विप्रन के अंदर आती है और इसने तो यहाँ पे केवल प्रोडक्शन और पैकेजिंग लिख दिया तो जो B statement है वो गलत है क्योंकि किर्शी विप्रन ने बहुत ज्यादा वाइडर टम है इसका जो लेना देना है वो केवल प्रोडक्शन और पैकेजिंग से नहीं है, इसके अंदर और भी कई सारी चीज़े आती है, like मैंने आपको बताया grading, marketing, etc. ये भी इसी के अंदर आती है, बाकी जो statement है A, C, ये जो A और C statement है, ये बिल्कुल ठीक लिखी हुई है बेटा, तो B जो A, वो इसका answer हो जाएगा, क्योंकि गलत वाला में बताना था, कौन सा गलत लिखा हुआ इसके अंदर, उसके बाद कहता है कि इसमें, इसको ध्यान से पढ़िए assertion और reasoning का question है, ये भी इसमें ये कहता है के कहता है कि मानव पूंजी निर्मान जो है, मानव में अधिक कुशलता और उत्पादक के समावेश की प्रक्रिया है, तो अभी मैं आपको जब ये चैप्टर पढ़ाया था, इसके question दे बतायते कि बाई, बिल्कुल ठीक कहा रहा है कि human capital formation, जो है, human के अंदर efficiency और productivity को एक increase करने की प्रक्रिया है, समावेश करने की प्रक्रिया है, तो assertion तो जो है बिल्कुल ठीक लिखी वी है, मानव पुझी, भौतिक पुझी को बहतर परियोग करने के योग्य बनाती है यहाँ पे जो reason दे रखा है बिल्कुल ठीक दे रखा है क्योंकि भौतिक पुझी को कौन बनाता है, इसकी इंपोर्टेंस लिखी वी अगर आपने यह चेप्टर पढ़ा है, मानव पुझी वाला बहतर पुझी, जब मानव पुझी जितनी ज़्यादा अच्छी होगी उसी तरीके से बहतर पुझी का यूटिलाइजिशन हो पाएगा ठीक है ना, लेकिन यहाँ पे आपको यह धियान रखना है, कि भाई, यह जो रीजन है रीजन का असर्शन के साथ कोई लिंक नहीं बना है उपर में कहा रहता है, कि मानव पुझी एफिशेंसे प्रोडक्टिविटी में समावेश करता है, वो तो ठीक है बिल्कुल ठीक लिखा हुआ है, लेकिन यहाँ पे लिखा हुआ है, कि मानव पुझी, भौतिक पुझी का भैतर पर यह इसकी इंपोर्टेंस दे रखी है, ठीक है इसका इसके साथ जो है, कोई लिंक नहीं है इसका जो आंसर है, वो बी ओप्शन हो जाएगा यहाँ पे कॉलम बन है, कॉलम टू है, त्री आयामी द्रिष्टी कोण निर्धनता का वर्गी करन है, यह तो गलत है भाई, त्री आयामी द्रिष्टी कोण निर्धनता का वर्गी करन थोड़ी है, मन्रेगा जो है बन देगा जो है वो ग्रामिड कुशल श्रमिकों को रोजगार का निश्चित्ता देता है सैन सूचक रोजगार का सूचक है जब व्यक्ति गणना अनुपात निर्धनों की गणना के लिए है कह रहा है सही युगम को पैचानिये head count ratio जो है head count ratio जो है वो क्या बताता है देखो head count ratio जो है आपको ये बताता है poverty line से नीचे रहने वाले लोगों की संख्या कितनी है निर्धनों की गणना के लिए सैन सूचक जो है वो भी poverty के लिए होता है रोजगार के लिए नहीं होता और बन देखा 100 दिन का गैरंटी दे रोजगार देती है ठीक है 100 दिन का देती है लेकिन यहाँ पे लिखावा है 100 दिन नहीं लिखा हुआ है यहाँ पे 100 दिन नहीं लिखा हुआ है इसलिए हो सकता था ही है लेकिन अगर 100 दिन आता मैं तो इसका पूरा साल का बन गिया तो D जो option है वो बिल्कुल ठीक दे रखा है कि head count ratio जाए वो निर्धनों की गड़ना करता है poverty line से कितने लोग नीचे रह रहे हैं ठीक है जी तो 30 question हमने इसमें कर ली है बाती के जो 30 question है वो हम next video में cover कर लेंगे आप मुझे बताईएगा comment box में comment करके कि आपके इन 30 question में से जो है तो इस 30 वे कज़ा answer है वेटा D इसका answer है ठीक है आप मुझे comment box में comment करके जरूर बताईएगा कि आपके इस 30 में से कितने question सही है और कितने question गलत है ठीक है किसका क्या answer हो सकता था वो सम्में ने आपको बता दिया है कि क्यों किसका क्या answer है ठीक है जी मिलते हैं आप से next video में ऐसी interesting topic के साथ तब तक के लिए have a good day बाई बाई टेक केर